दोस्तों आज तक मेरे लगभग 600 वीडियोस के करीब रहेंगे यूट्यूब पे। ये 600 में से लगभग 500 के ऊपर वीडियोस।
देखिए मेरे भाई, मेरी ज़िंदगी की कुछ मकसद है, वो मकसदों में से मेन मकसद क्या है। जब मेरी एज देखिए अभी 27 रनिंग है मेरे ख्याल से, जब 6 इयर्स का था मैं, हमारे फादर से बिछड़ जाकर हम लोग, यानी थोड़ा वो अल्कोहलिक थे, इसीलिए उनकी बुराई भी मैं करना नहीं चाहता हूँ, ताकि उनकी नहीं किसी की भी बुराई करना मुझे पसंद नहीं है, इसीलिए बस समझ लो आप। तो उनसे दूर होकर हम 6 साल में ही दूर हो गए थे। जब मेरा भाई लगभग मेरे से 4 साल का छोटा था, दो साल का कुछ था शायद, वो बस उतना ही, 2-2.5 साल का। जब हम दोनों, मैं मेरा भाई दोनों ही हैं, बहना नहीं है, अम्मी ने हमें बड़े करे बहुत मेहनत से, मशीन सीखकर, टेलर थे उन्होंने, मशीन सीखकर बड़े करे, पढ़ाए, अच्छा खासी पढ़ाई वगैरह सब कुछ देखभाल कर कर इतना बड़ा करे। अगर से सोचो अम्मी को मशीन सीना नहीं आता, टेलर नहीं रहते, तो उनको कितनी मुसीबत होती, इनकम किस तरह से आता घर में, कुछ नहीं आता था। इसीलिए मैं जब एक बात ठान लिया हूँ कि जो भी ऐसे ऐसे लोग रहते हैं ना मेरे भाई, ऐसे बहनें रहते हैं, ऐसे जो माएँ रहते हैं, जो मतलब कि हस्बैंड दूर हो जाते हैं, उनसे अलग रहते हैं, उनको अर्निंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है, तो उनको खर्चा, घर का खर्चा निकालना बहुत ज़रूरी रहता है। तो इसीलिए मैं एक सोचा हूँ कि चलो घर के पास मुर्गी पालन कर कर किस तरह से अर्न कर सकते हैं। जैसे मैं कर लेते जाऊँगा उस तरह से आप मुझे कॉपी कर कर सेम उसी तरह से कर लेते आइए, आपको भी कुछ अच्छी खासी अर्निंग होगी। पहले देखिए मैं किस तरह से अर्निंग कर पाता हूँ, मैं मतलब मैं करते जाऊँगा, आप वीडियोस देखते जाओगे अपने आप भी मुझे एक भाई की तरह, एक जो माएँ हैं वो बेटे की तरह चाहते हो, आप लोगों की दुआएं की वजह से किस तरह से मैं कर लेते जाऊँगा। यहाँ से अपने घर के पास ही एक सेटअप करेंगे छोटा सा, वो सेटअप में किस तरह से अर्निंग करते जाएंगे सेम उसी तरह से आपको भी देखना है, सेम अर्निंग आप भी उसी तरह से करना है।
दोस्तों आज तक मेरे लगभग 600 वीडियोस के करीब रहेंगे यूट्यूब पे। ये 600 में से लगभग 500 के ऊपर वीडियोस अपन फार्म के पास मुर्गी पालन किस तरह से करना है, किस तरह से इनकम जनरेट करना है, ये देखें। बट आज से स्पेशल फोकस घर के पास मुर्गी पालन किस तरह से कर कर अच्छी खासी अर्निंग कर पाएंगे हम। अपने पास टोटल 17 प्योर ओरिजिनल देसी मुर्गियां हैं दोस्त, और 4 प्योर ओरिजिनल देसी मुर्गे हैं। बाकी के जो दिख रहे हैं ये आंध्रा नाटू के, ये सिर्फ गोश्त के लिए रखे, अंडों के लिए नहीं है। अपना सिर्फ रिसर्च इस पे रहेगा कि प्योर ओरिजिनल देसी पे ही रहेगा, ताकि अपने को बेचना सिर्फ ओरिजिनल देसी ही है, इसीलिए प्योर ओरिजिनल देसी का ही रिसर्च चलेगा। तो अभी यहाँ से देखिए, एक बात याद रखिए, 17 अपने पास प्योर ओरिजिनल देसी मुर्गियाँ हैं, उसमें से एक बच्चों को संभालने के लिए रखे हम, यानी 16 समझ लीजिए। एक बच्चे वाली को निकाल देंगे हम तो 17 में से एक चलेगी तो 16 रहेंगे। ये 16 को हम रिसर्च करेंगे।
देखिए मेरे भाई, एक बात हमेशा याद रखिए, आप विदाउट प्लानिंग, प्लानिंग के बगैर आप जो भी बिजनेस करो ना, लॉन्ग टाइम तक नहीं चल सकता है मेरे भाई। लॉन्ग टाइम तक बिजनेस चलने के लिए क्या चाहिए हमें? प्लानिंग चाहिए, अच्छी प्लानिंग। एक पेन नोट्स लेना है आपको, प्लानिंग करना है। चलो आज हम प्लानिंग स्टार्ट करते हैं। ये जो न्यू जर्नी है अपनी, यहाँ से इसकी एक प्लानिंग डाल लेते हैं। देखो अपने को डेली 5 अंडे चाहिए मेरे भाई, किसी हाल कुछ भी करो 5 अंडे अपन को निकलना चाहिए, ठीक है। अभी 5 अंडे निकलने के लिए डेली निकलना चाहिए, तो कितने बर्ड्स रखना है हमें? अपन चूज करेंगे 15 बर्ड्स चाहिए डेली 5 अंडे निकलने के लिए, यानी प्योर ओरिजिनल देसी में। मान लो 3 मुर्गियों में एक अंडा निकल रहा है तो 15 मुर्गियों में अपने को 5 अंडे आएंगे। ये हिसाब से अपन क्या करेंगे, एक murgi एक्स्ट्रा चूज करेंगे, क्योंकि कहीं कुत्ता ना पकड़ ले, कहीं बिल्ली ना पकड़ ले, इसीलिए एक murgi को एक्स्ट्रा रखेंगे हम। 16 मुर्गियां रखेंगे, 5 अंडे चाहिए अपन को 16 मुर्गियों में डेली, ठीक है। देखते हैं फिर कितने निकलेंगे। पहला गोल 5 अंडे निकालना फर्स्ट गोल रहेगा अपना। उसके बाद नेक्स्ट गोल क्या रहेगा, ये 5 अंडे देखिए 10 दिन, हर 10 दिन में कितने अंडे होंगे अपन को, 10 डेज इंटू 5, यानी हर 10 दिन डेली 5 अंडे निकल रहे तो 10 दिन में अपने को 50 अंडे होंगे ये, ठीक है। 10 दिन में हम क्या करेंगे, ये 50 अंडों को 10 दिन में जो डेली 5-5 निकलते रहे तो 10 दिन में 50 अंडे होंगे। ये 50 अंडों को क्या करेंगे हम, Chuje बनाएंगे, ठीक है। ये 50 अंडों को Chuje बनाएंगे। Chuje बनाएंगे तो कितने Chuje निकलेंगे, सारे के सारे Chuje निकलेंगे नहीं, उसमें से अनफर्टाइल अंडे भी रह सकते हैं या कुछ अंडे क्रॉक साइज हो या कुछ भी हो सकता है। तो 40 Chuje निकलते हैं, ठीक है। 50 अंडे अपन 50 अंडों को Chuje बनाने लगेंगे अपन तो 40 Chuje कंपलसरी है। कब, कितने दिन में, यानी हर 10 दिन में 40-40 Chuje निकालना है अपन को। हर 10 दिन में 50 अंडे लोड होते हैं और 40 Chuje निकलते हैं, ठीक है। हर 10 दिन में 40 Chuje निकलेंगे। फिर ये 40 चूज़ों से कमाई कैसे करें, नेक्स्ट थर्ड गोल क्या रहता है, ये Chuje निकालना है अपने को हर 10 दिन में 40 Chuje निकाल, डेली 5 अंडे निकालना है हमें। उसके बाद हर 10 दिन में 40 Chuje निकालना है ये अंडों से। ये चूज़ों को नेक्स्ट गोल क्या रहेगा अपन को, ये 40 चूज़ों को प्योर ओरिजिनल देसी है अपने पास, क्रॉस ब्रीड नहीं है, जो 30, 20 या 35 रुपए में जो मिलते हैं वो Chuje नहीं बेचेंगे अपन, प्योर रहेंगे एकदम प्योर। प्योर देसी मुर्गा रहेगा और प्योर देसी murgi रहेगी, ये दोनों के ही क्रॉसिंग के बच्चे निकलेंगे। इसीलिए अपने पास प्योर है ना, तो 65 रुपीज़ एक Chuje का प्राइस लगाएंगे, ठीक है। 40 Chuje 65 rupees, 2600 rupees में 40 Chuje देंगे, ठीक है। तो हर 10 दिन में 2600 रुपीज़ कमाना है अपन को, ठीक है। हर 10 दिन में 2600 रुपीज़ कमा रहे हो तो लास्ट में यहाँ पर कितना आएगा अपन को महीने का, 7800 रुपीज़ एक महीने का होगा। भाई चूज़े नहीं बिकी तो क्या करना है, चूज़े नहीं बिकी तो सिंपल है मेरे भाई, चूज़ों को बड़ा कर लेना है। चूज़ों को बड़ा कर लिया तो और भी ज़्यादा मुनाफा आएगा। देखो हर 10 दिन में 40 चूज़े आ रहे हैं, ये चूज़ों को क्या करेंगे हम, बड़ा करेंगे, ब्रूडिंग करेंगे या मुर्गी रखेंगे, क्या करेंगे आपको नेक्स्ट वीडियोस में नज़र आएगा। नहीं जा रहा है 65 रुपीज़ में, ठीक है, कोई बात नहीं है, बड़ा करेंगे। बड़ा करें तो कितना आएगा, एक murgi कितने में मिल रही है अभी, 450 से 500 रुपये। कुछ कुछ इलाकों में 1000 रुपये तक, 800 1000 रुपये तक भी मिल रही है, कुछ इलाकों में 350 भी मिल रही है। तो ये इलाके के वाइज रहेगा मेरे भाई, पर यहाँ पर तो रेट देखिए 450 से 500 रुपये murgi का प्राइस है। और मुर्गे का प्राइस 650 से लेके 1000 और 1200 रुपये तक भी मुर्गे का प्राइस है, ठीक है। अच्छा खासा अमाउंट आएगा अभी ये चूज़ों को बना लेंगे तो। एक चूज़ा कितने कितने रुपए में बड़ा होगा, 200 से लेके 250 रुपये में एक चूज़ा बड़ा करने के लिए खर्चा आ रहा है। तो अपन 500 रुपये में उसको बेच रहे हैं murgi को, तो 250 रुपये एक चूज़े के ऊपर, मतलब बर्ड बनाए तो वो बर्ड के ऊपर 250 रुपये बन रहा है, बच रहा है अपन को। 40 इंटू 40 में से 35 भी रहना, 35 इंटू 250 मारो, अपने को मुनाफा ही उतना आता है, ज़्यादा इनकम आता है अभी मुर्गियाँ बनाए तो। देखते हैं फिर आगे अपने बजट के हिसाब से, मेरा तो प्लानिंग यही रहेगा कि मुर्गियाँ बनाए, ताकि मुर्गियाँ बनाने से इनकम और भी अच्छी तादाद में घट इनकम आता है। तो देखेंगे अपन मुर्गियाँ बनाएंगे, चूज़े बेचेंगे, अंडे तो बेचे तो उतना फ़ायदा नहीं रहता है मेरे भाई। तो चलो फिर ये अपना प्रोसेस रहेगा, ये प्रोसेस के हिसाब से हम अर्निंग करेंगे। आपको क्या करना है, सेम मुझे देखना है मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही कॉपी करना है आप, जैसे मैं कर लेते जाऊँगा पीछे से आप कर लेते जाओगे, ठीक है।
ये देखो दोस्त, ये अंडा देने के लिए अभी जगह सेट कर ले रही है उसकी, देख रहे हो ये बकेट में अभी अंडा देगी, ये जगह तलाश कर रही है, पहले उसको कंफर्टेबल कहाँ पर लगेगा वहाँ पर बैठेगी। ये और ये वाला बॉक्स दो रखते हैं हम अंडे देने के लिए। चलो उसको बकेट नहीं पसंद आई ऐसा है, फिर यहाँ पर जगह तलाश करिए। मे बी ये फर्स्ट अंडे दे रही है अभी अभी, मतलब आज ही इसका फर्स्ट है या कल दे चुकी है पता नहीं, पर स्टार्टिंग के अंडे ही है। इसीलिए जब murgi स्टार्टिंग के अंडे देती है तब इस तरह से जगह तलाश करते हैं दोस्त। और अभी ये वाइट कलर की murgi देखिए दोस्त, ये भी अंडा देने वाली है, मैं भी जगह तलाश कर रही है। आज इसका भी पहला या दूसरा अंडा रहेगा। गिनते हैं अपन शाम में कितने अंडे निकल रहे हैं, कितने बर्ड्स में कहकर। इसको हम चिंदी बांध कर एक रिसर्च कर रहे थे, वो रिसर्च कंप्लीट हो गया है। लगभग ये 15 दिन के अंदर अंडा देना स्टार्ट करिए दोस्त। अगर से इसको अंडों पे नहीं बिठाएंगे अपन तो फिर दोबारा से murgi कितने दिन में अंडों को आएगी कहकर हम एक रिसर्च कर रहे थे, वो रिसर्च सक्सेसफुल हुआ है काफ़ी बेहतरीन तरीके से। इसकी एज में भी 1.5 साल की रहेगी दोस्त, ये 1.5 साल की रहेगी तो, और अपने 36 बैच की ही ये murgi है, तो 15 दिन में अंडा दिए, ये पहला अंडा। अभी लगभग खुड़क बनने भी वाली है, ऑलमोस्ट बन गई है, लास्ट के कुछ अंडे बाकी होंगे। अभी नाइट हो गई है दोस्त, नाइट में अंडे चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए किसके जगह पे उन लोग जाकर आराम से बैठ गए। तो ये बॉक्स में देखिए खुड़क बन गए कुछ मुर्गियाँ भी। तो एक बार उठा लेते हैं सबको, उठाकर अंडे चेक कर लेते हैं। तो ये वाली murgi, ब्लैक वाली murgi भी खुड़क बन गई है और दूसरी भी खुड़क बन गई है लगता है, ताकि नाइट में इस तरह से बैठ गए अंडे दिए उस जगह में तो लगभग खुड़क हो ही जाना है दोस्त ये। तो इनका खुड़क भी छुड़ाएंगे कल के वीडियो में, मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज तो देखिए 4 अंडे दिखाई दे रहे, इसको भी उठा देते हैं एक बार। इसके नीचे कुछ अंडे, इसके नीचे तो कुछ अंडे दिखाई नहीं दे रहे मुझे। तो जो बाजू की जो murgi है बॉक्स में कितने 4 दिखाई दे रहे हैं, तो ये 4 अंडों को ले लेंगे कल, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा वो मुर्गियों को खुड़क किस तरह से छुड़ाएंगे। नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना अगले वीडियोस आने के लिए।